वास्तु के अनसार सोने के भी होते हैं नियम बेडरूम बनाने से पहले जरूर जान ले किसी भी घर में वास्तु नेमों का पालन करने पर सुक सम्रिधी और शांती बनी रहती है वहीं वास्तु दोश होने से जीवन में तमाम तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है ऐसे में बेडरूम और बेड की दिशा तरह करते समय इसका जरूर ख्याल रखना चाहिए बेडरूम यह महत्वपून स्थान होता है जहां आप दिन भर की थकान को दूर कर एक बार फिरूर्जा के साथ अपने काम पर निकलते हैं वास्तु शास्तर के अनुसार गलत दिशा में सोने से आप नींद न आने के कारण अने कई परिशानियों से ग्रस्थ हो सकते हैं क्या कहता है विज्ञान विज्ञानिक परिक्षणों से यह सपष्ट हो चुका है कि मनुष्य का शरीर चुम्बकीए तरंगों से प्रभावित होता है एवं स्वयमसुक्ष्म चुम्बकीए तरंगों को फेंकता भी है जो प्रभामंडल में आकशन एवं विकशन उत्पन करती हैं जिस प्रकार प्रित्फी का उत्तरी ध्रोव है, ठीक उसी प्रकार से मनुष्य शरीर का मस्तिश्क वाला हिस्सा उसका उत्तरी पल माना गया है। अतह संपूर्ण सुखद विश्राम के लिए मनुष्य का सिर्वाला हिस्सा सदैव दक्षिन ध्रोव की और रहना चाहिए, ताकि चुम्बकिये तरंगे सही दिशा में प्रवाहित हो सकें। पूर्णे कारे हैं। इस दिशा में सिर्कर के सोने से स्मिती, एक आगरता एवां स्वास्ते अच्छा बना रहता है और मनुष्य का अध्यात्मिक्ता के प्रती जुकाव बढ़ता है। सिर्कर के सोना भी अनुकूल है क्यूंकि यह दिशा नाम, प्रसिद्धी, प्रतिष्ठा और सम्रिद्धी को बढ़ाती है। सोने के लिए सबसे बेहतर हैं दक्षिन दिशा, मित्यू के देवता यम दक्षिन दिशा के स्वामी है। इस दिशा में सिर्कर के सोना सबसे अच्छा माना गया है। वास्तू में कहा गया है कि स्वस्था आयू चाहने वाले मनुश्य को सदैव अपना सिर दक्षिन में एवन पैर उत्तर दिशाकी और करके सोना चाहिए। इस दिशाकी और सिर करके सोने से व्यक्ति को धन, खुशी, सम्रिधी एवन यश की प्राप्ती होती है। इसके अतरिक व्यक्ति गहरी नींद में आराम से सोता है।